बुद्वार को जगत गुरू संत श्री सेवालाल महराज की 284 जैनती पर बेसा के पदमावती मैदान में भव्य कारिक्रम का आयोजन किया गया जहां सेक्डो भवक्तों ने इस जनम सोहडा में शामिल होकर भजन पूजन में उत्सा के साथ भाग लिया बेसा इस्तित पदमावती मैदान में इस महुत्साफ को पिछले 10 सालों से मनाय ज़ा रहा है इस सबार जैनती महुत्साफ को मनाय जाने का आरम धर्म गुरू तपस्वी महराज बापू इनके कहे अनुसार सुबा भवी कलश जात्रा के साथ शिरू हुआ जिसके बाद शाम के समय पदमावती मैदान में भक्तों ने उत्सा के साथ भजन धुनी पूजन में भक्ती में होकर संत श्री सेवालाल महराज का जनम उत्सा मनाया संत्य श्री सेवालाल महराज ने समाज में एक तक संदेश दिया एवं युबाँ को आगे आने वह समाज के लिए तत्पर रहने को कहा इसलिए हर साल संत श्री सेवालाल महराज की जैनती के इस पर्व को मना कर सरधम संभाव राश्री एकात्मता बंधुभाव निर्मान का संदेश दिया जाता है पायुचिन के लिए अनुस्वया आत्माराम राठों ने परिश्रम किया हूँ आज जगत गुरु संत स्री श्यवालाल महराज की 244 जैनती मौसव पद्मावतिनगर बेशा नाकपूर में मनाया जाता है यह पूरे गोर बंजारा समाज की ओर से यहां पर मनाया जाता है उस सव इस मौसव का यह यहां पर पद्मावतिनगर के पटांगन में दस्वा साल है यह जैनती मौसव हमने हमारे धर्म गुरू तपस्वी रामराव अपू के आग्या से और उनके शुब आशिरवास से यह शुरुवात हम लोगों ने की यहां पर नाकपूर नगरी के सारे भाविक भक्त आते हैं यह जैनती मौसव सर्व धर्म समभाव राश्ट्री एकात्मता और बंदू भाव निर्मान करने के लिए यहां मनाई जाती हैं इस जैनती मौसव में सारे धर्म के बंदू और माता भगिने आते हैं और सब लोग यहां पर भगवान के चरनों में यहां पर अपना आशिश लेते हैं और यहां पर महापरसाद लेके यहां पर कारेकरम संपन्न होता है इस साल पद्मावती नगर में कल शाम को जंडा पुजन और धुनी पुजन हुआ आज 15 फिबुर्वारी 2023 को सुबे 6 बजे यहां पर कल शात्रा निकाली गई जिसमें हमारे नगरी के सारे बंदू भगिनी थे उसके बाद शाम को साड़े 5 बजे से जन्म संत सिवालाल मारा जन्म सोडा भजन किरतन हो रहा है और उसके साथ ही अभी सारे भक्तगणों के और समक्ष यहां पर माहा आरती हुई उसके बाद भोग विदिवा और अभी माहा परसाद वित्रन हो रहा है और ये कार्यकरम सर्वधर्म समभाव से यहां मनाया जाता है क्यामरा परसन अखलेश भारत वाज के साथ अक्सान सारी बीसे न्यूस नाख पोरू